वेलकम फ्रेंड माइनेम इस महम्मद असरप और आप सभी को स्वागत है हमारी यूटूब चैनल असरप टेक पे तो फ्रेंड अगर आपका कोई फोटो वीडियो जो आपसे गलती से डिलीट हो गया है आपके एपलोक एप्लिकेशन से अगर आप चाहते हैं उस फोटो उस वीडियो को वापस लाना उस फोटो को रिकवर करना तो फ्रेंड इस वीडियो को सुरू से लेकर अन तक जरूर देखें आज के इस वीडियो में हम आपका बतलाएंगे किस तरह आप अपने एपलोक एप्लिकेशन से किसी भी डिलिट हुआ फोटो या फिर वीडियो को वापस ला सकते हैं उस फोटो वीडियो को रिकवर कर सकते हैं वीडियो सुरू करने से पहले फ्रेंड आप सभी से गुजारी से कि इस वीडियो को सबसे पहले एक लाइक कर दें इसके बाद यहां पर आप subscribe वाले button देख पा रहे होंगे इस पे आप कोई बार किलिक करके इस channel को subscribe कर लेना है उसके बाद आप यहां पे घंटी का icon देख रहे हैं इसने पर किलिक करके आप इसे all पे set कर ले उसके बाद फ्रेंट चली हम चलते हैं direct अपनेECLOK application पे यहां पे आपका पांच जो option आया है, सबसे पहले आप यहां पे अपना photo को छीपा के रख सकते हैं, यहां पे अपने वीडियो को छीपा के रख सकते हैं, तो friend आपको यह दोनों ही बात पता होगा कि आप कहां पे अपना photo और कहां पे वीडियो को रखते हैं, तो friend हम यहां प पर बात करते हैं फोटो के बारे में कि किस तरह आप फोटो को recover कर सकते हैं तो friend यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अभी 5 फोटो यहाँ पर update दे के रखा है अप्लोड करके रखा है तो friend आप देख सकते हैं मैंने यह 5 फोटो को यहाँ पर डाल के रखा है तो friend अगर आपका ये Applock Application डिलीट हो जाए और आपका सारा फोटो उड़ जाए तो फिर आप क्या करेंगे तो फ्रेंड आपको टेंशन लेने की कोई दरकार नहीं है तो फ्रेंड मैं आपको आज बतलाओंगा किस तरह आपको अगर Applock Application डिलीट भी हो जाता है आपको अगर गलती से आपका Applock Application अनिस्टोल हो जाए तो उस फोटो को वीडियो को किस तरह आप रिकवर कर सकते हैं तो फ्रेंड जब भी आप अपने Applock Application पे अपना फोटो या फिर वीडियो छिपा के रखें उससे पहले आप एक काम जरूर करके रखें आप यहाँ पे देख पार होंगे Advanced तो जैसे आप इस Advanced सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड यहाँ पे आपको एक Email ID का Option आएगा तो फ्रेंड क्या करना है वहाँ पे आपको अपना Email ID डाल के रख देना है तो फ्रेंड क्या होगा उससे अगर आपका Apple का Application कभी भी डिलीट हो जाता है तो फ्रेंड उस Email ID के दवारा आप अपने Apple का Application को फिर से इंस्टोल करके उस फोटो को बेक अप ले पाएंगे तो फ्रेंड अभी आपने देखा के मेरे Apple का Application पे मैंने अभी पाँच फोटो को यहाँ पे अपडेट करके रखा है तो फ्रेंड आप यहाँ पे फिर से एक बार देख लें मैंने यहाँ पे पाँच फोटो को डाल के रखा है चलिए यहाँ से हम डारेट जाते हैं बेक इस Apple का Application को यहाँ से कर देते हैं अनिस्टॉल तो फ्रेंड यहाँ से देख लें मैं अनिस्टॉल कर रहा हूँ फ्रेंड आप वीडियो को सुरू से लेकर अन तक जरूर देखें तब ही आपको समझ में आएगा वरना फ्रेंड क्या होता है कि आप वीडियो को सही से देखते नहीं और फिर कमेंट में उल्टा सिधा बात बोलते हैं तो फ्रेंड यह कुछ अच्छी बात नहीं तो फ्रेंड चलिए हम फिर से चलते हैं अपने Play Store पे Play Store पे जाने के बात फ्रेंड आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे Applock Application को सर्च कर लिया है और फ्रेंड आप देख सकते हैं यह जो Applock Application है यहाँ से मैं इसे फिर से इंस्टॉल कर रहा हूँ फ्रेंड अभी आप देख पा रहे हैं हमारा Applock Application जो है Open हो चुका है तो चलिए यहाँ से हम Applock Application को Open कर लेते हैं ऑपन करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको फिर से एक New pattern ड्रो करना पड़ेगा फ्रेंड अब हो चुका है फिर सामें आपको एक बर आडवांस पर किलीच करके देख लेते हैं यहाँ पर e-mail ID देनी के लिए दिया जा रहा है यहां पे वही email ID आपको डालना है जो आपने अपना पुराना application पे दिया तो चली यहां से हम अपने फिर से email ID को select कर लेते हैं जो मैंने अपना पुराना application पे डाला हुआ था तो इसे यहां से हम save कर देखते हैं तो चली देख़ा रहे friend यह हमारा successfully save हो चुका और यहां से हम एक बार बेक चले जाते हैं उसके बाद friend क्या करना है यहां पे friend मैंने अपना फोटो को चिपा कर रखा था तो हम इस पे एक बार click करते हैं उसके बाद friend यहां पे देख पा रहोंगे photo, video सब पे arrow बना हुआ है इस पे कोई भी photo या फिर video सब नहीं कर रहा है तो friend आपको करना क्या है friend यहां से आपको allow पे click करना है तो friend यहां पे आप JC click करेंगे तो friend आप यहां पे देख सकते हमारा जो 5 photo था वो यहां पे सही सलामत अभी भी रखा हुआ है तो friend आप देख लें फिर से एक बार आप देख लें यही हमारा 5 photo जो था वो सही सलामत हमारा यहां पे रखा हुआ है Apple के application के अंदर तो friend अगर आप सही email ID डालते हैं तो friend आपका photo जो 100% बेक अप आएगा friend अगर आज का यह video आप सभी को पसंद आया है